आते हैं हम किस पे, ब्रांच एडजस्टमेंट और ब्रांच। पहले फॉर्मेट जैसे हम जनरली मेरा करने का तरीका है, सबसे पहले यहाँ लिखेंगे टू बैलेंस बीडी। अब सर स्टॉक है तो किसका बैलेंस बीडी होगा, स्टॉक का, और इसका बैलेंस किधर आ जाएगा, बाय बैलेंस सीडी, ठीक है। और इसको दूसरे शब्दों में हम बोल सकते हैं, ब्रैकेट में लिख रहा हूं, दैट इज ओपनिंग स्टॉक, समझ रहे हो। और इसको क्या बोल सकते हैं हम, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है, बात एक ही है। चलिए अब स्टॉक की बात करें तो स्टॉक कैसे कैसे बढ़ सकता है और स्टॉक कैसे कैसे घट सकता है। जैसे जैसे आप परचेज करोगे स्टॉक बढ़ेगा, और जैसे जैसे आपका स्टॉक आपके पास से निकलेगा, सेल कर दोगे तो घट जाएगा, ठीक है। तो परचेज नहीं करते हम यहाँ पे क्योंकि ब्रांच तो सारा डिपेंडेंट है, तो यहाँ पे क्या आएगा, गुड्स सेंट, हमारे लिए एक तरीके से वही परचेज है और सब कुछ आईपी प्राइस पे यहाँ पे, ठीक है। और बाय साइड में घटने का रीजन आ जाएगा बाय, या आपने क्या करा हो कैश में सेल्स, तो आपका स्टॉक घटेगा। और सेम ऐसे आपने अगर क्रेडिट में भी सेल्स किया है तो भी आपका स्टॉक क्या होगा, घट जाएगा। अच्छा एक बात बताओ, जब हम अभी एक आगे चलते हैं, रुक जाओ, और कब घट सकता है, बाय गुड्स रिटर्न। अब कौन कर रहा है गुड्स रिटर्न, ब्रांच कर रहा है टू एचओ। अगर मान लो डेटर ने हमें सामान वापस कर दिया तो हमारे स्टॉक पे कोई फर्क पड़ेगा क्या? मैंने आपको दस हजार का सामान बेचा, बेचने के बाद मैंने यहाँ लिख लिया होगा, है ना। अब आपने बोला सर मुझे नहीं चाहिए, दो हजार का वापसी ले जाओ, तो मेरे स्टॉक पे फर्क पड़ेगा क्या? पड़ेगा फर्क, इंक्रीज। तो यहाँ पे अब क्या आएगा, सेल्स रिटर्न, समझ रहे हो। इसके बाद इस साइड में अगर कोई लॉस होता है नॉर्मल, अभी हम देखेंगे आगे आएगा ये पॉइंट, अब अब ये वक्त आ रहा है धीरे धीरे बताने का। और बाई साइड में आ जाएगा एबनॉर्मल लॉस। कुछ ऐसे और भी लॉसेस हैं जो कि कुछ यूनिक नाम से जाने जाते हैं, जैसे गुड्स प्लीफर्ड होता है एक। सर प्लीफर्ड का मतलब क्या होता है? <clears throat> छोटे मोटे सामान इधर उधर हो जाने। जैसे मान लो दुकान के अंदर चीनी गेहूं रखा, चीनी आटा रखा हुआ है, चूहे ने खा लिया, या फिर हमारे से पता नहीं चला गिर गया इधर उधर, तो क्या होता है गुड्स प्लीफर्ड, छोटे मोटे चोरी हो जाना है उसको। एक होता है स्पॉइलेज, जैसे मान लेते हैं चीनी है, चीनी में यार मट्टी का तेल डल गया, तब वो पूरा ही खराब हो गया, तो वो क्या हो गया, पूरा स्पॉइलेज हो गया। मैं जनरल एक एग्जांपल ले रहा हूं। तो इसकी वजह से भी हमारे स्टॉक पे फर्क पड़ेगा, कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये तो रहेगा ही, और इसके साथ साथ कुछ यूनिक वर्ड्स बाय, और ये दोनों चीजें जो बता रहा हूं एबनॉर्मल का हिस्सा है, जैसे प्लीफर्ड, प्लीफर्ड या फिर बाय स्पॉइलेज, ठीक है। और सर ये दोनों क्या है, ये दोनों वैसे पार्ट ए बी एल यानी एबनॉर्मल लॉस का ही। एक और पार्ट आ सकता है यहाँ पे, शॉर्टेज, एक वर्ड आता है दैट इज शॉर्टेज। क्या होता है जब आएगा तब देखेंगे। एक और वर्ड आ सकता है that is shortage. Shortage generally इस अकाउंट्स का एक ही ऑब्जेक्टिव होता है, क्लोजिंग स्टॉक को फाइंड करना, बैलेंस सीडी। लेकिन फिर भी कई बार बैलेंसिंग फिगर क्लोजिंग स्टॉक दे दे तो आ जाता है, तो इस साइड आएगा तो उसको लिखेंगे सरप्लस, और इस साइड आता है तो उसे लिखेंगे शॉर्टेज, ठीक है ना। ये भी जनरली बैलेंसिंग फिगर हो सकता है ये भी, और सीडी तो होता ही है जनरली बैलेंसिंग फिगर, ठीक है। तो ये बन गया हमारा कौन सा अकाउंट, ब्रांच स्टॉक अकाउंट। और मजे की बात देखो, जितने भी सारे चीजें हैं सब आईपी पे हैं इसमें, यानी सर ये भी जो बैलेंस बीडी लिखा है ये भी किस पे है, आईपी पे। गुड सेंट लिखा है ये भी आईपी पे, सब कुछ आईपी पे। अब हमें क्या करना है, जो बेसिकली ये वाला जो अकाउंट देख रहे हो ना, इस अकाउंट को मैं बेसिकली लोडिंग अकाउंट कह दूं तो कोई हर्ज नहीं है, या फिर आप इसका दूसरा नाम क्या बताया था, स्टॉक रिजर्व अकाउंट, यानी इसके अंदर जितनी भी चीजें दिखाई जाएंगी वो सारा का सारा रिलेटेड होगा लोडिंग से ऊपर वाले अकाउंट में, और नीचे वाले अकाउंट को जनरली मैं प्रॉफिट एंड लॉस कह दूंगा। जितने भी प्रॉफिट एंड लॉस यानी खर्चे वगैरह हैं वो नीचे अकाउंट में आएगा। समझ रहे हो? अब देखो यहाँ पे किसका, अब जैसे इसका लोडिंग निकालने के लिए हमें बाय साइड में जाना पड़ेगा, तो अगर ओपनिंग स्टॉक है टू में तो इसका लोडिंग किधर निकलेगा, इसमें बाय में। तो यानी यहां पे हमें क्या करना है, यहां पे हमें करना है बाय स्टॉक रिजर्व, ठीक है। और सर स्टॉक रिजर्व किस किस पे निकल सकता है, एक निकल सकता है हमारा ओपनिंग स्टॉक पे और एक निकल सकता है हमारा, यानी मैं लिख देता हूं ओपनिंग स्टॉक पे, और एक क्या होगा गुड्स सेंट पे, दो ही चीज पे हो सकता है। और ये स्टॉक रिजर्व आ गया। सर स्टॉक रिजर्व कैसे निकालते हैं, आज सुबह ही क्लास लिया था मैंने, उसमें अच्छे से बताया था, और इवन तो पिछली क्लास में भी हमने डिस्कस किया था शायद कि प्रॉफिट के हिस्से को क्या बोलते हैं हम, स्टॉक रिजर्व। वो कैसे निकालना है और वो परसेंटेज भी याद होगा, लिखा था हमने तैंतीस में, वो सारी चीजें, ठीक है ना। और इस साइड में आएगा जो बाय में लिखा है, टू में पहुंच जाएगा वो, अपोजिट साइड। स्टॉक रिजर्व किस पे आएगा सर, ये क्लोजिंग स्टॉक पे, और टू स्टॉक रिजर्व सर किस पे आएगा, और सर रिटर्न पे। इधर तो दो ही चीजें हैं, ठीक है ना। अब इन पे भी स्टॉक रिजर्व निकलेगा। अगर कोई नॉर्मल लॉस हुआ तो नॉर्मल लॉस पे स्टॉक मैं लिख रहा हूं यहां पे रिजर्व ब्रैकेट में फुल, और ये फुल किसका होगा सर हमेशा, ये in case normal loss. Sir normal loss होता क्या है मैं भी बता दूंगा, ठीक है। और इस साइड और आएगा sir that is stock reserve किस पे, ए बी एल पे। ए बी एल क्या होता है बताओ, एबनॉर्मल लॉस पे। थोड़ा और इसको बढ़ा देते हैं आगे, ठीक है। यानी अगर नॉर्मल लॉस हुआ तो उसका रिजर्व नहीं निकालना, फुल आ जाएगा, और एबनॉर्मल लॉस हुआ तो उसका रिजर्व आएगा, बाकी यहां आ जाएगा हमारा एबनॉर्मल रिमेनिंग।
मैं थोड़ा हिंट दे देता हूं, बाकी क्वेश्चन में करेंगे। जैसे मान लो चार हजार रुपए का स्टॉक मेरा लॉस बाय फायर हो गया, जल गया, एबनॉर्मल लॉस है, उसमें से एक हजार उस पर प्रॉफिट जुड़ा हुआ था, तो चार हजार का स्टॉक तो यहाँ पे तो चार हजार आएंगे पूरे, हजार रुपए लोडिंग यहाँ आ जाएगा और जो नुकसान हुआ है वो तीन हजार पी एंड एल में चला जाएगा हमारा, ठीक है। तो वो जब क्वेश्चन करेंगे तो देखना ही देखना है हमें, ठीक है। इसके बाद यहाँ सारे के सारे खर्चे जैसे कि डिस्काउंट सर, और क्या आ सकता है, बेड डेट्स सर, और क्या आ सकता है, पीएफडी, यानी नॉर्मल पी एंड एल में जैसे खर्चे आते थे सारे, यानी यहाँ डेटर के अंदर भी डिस्काउंट जाता है और अब यहाँ पे भी आएगा। और क्या आएगा सर, अब यहाँ पे खर्चा कोई भी करे, हेड ऑफिस करे, ब्रांच करे, मतलब नहीं है, यहाँ पे सारे खर्चे लेने हैं, जैसे सैलरी और जैसे आपका मान लेते हैं हम रेंट, और अब यहाँ पे आएगा पेटी कैश। पहले पेटी कैश को हम लिखते थे ओपनिंग क्लोजिंग, अब यहाँ पे आएगा जितना हम यूज करेंगे, कंज्यूम, जितना हम यूज करेंगे, मतलब सर जितना यूज करेंगे। अगर सुबह वाली क्लास पे आ जाए थोड़ा सा हम, तो पेटी कैश एक्सपेंस में हमने क्या देखा था, ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट दैट इज कंज्यूम था, तो हमें ये अकाउंट पूरा बना के और ये वाला हिस्सा सिर्फ पी एंड एल में डालना है, ओपनिंग और इसका और इसका कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा फर्क आ गया हमारे पास, क्लियर है, ये आ गया। बाय साइड में क्या आएगा, यहां से जो भी प्रॉफिट निकलेगा या लॉस, व्हाटएवर नेम कॉल, जो, जो कुछ निकल जाए, यहां से लिखेंगे हम ग्रॉस प्रॉफिट, इसलिए इसको ट्रेडिंग नाम दे देते हैं, और इधर इधर निकला तो by gross loss, gross profit निकला तो इधर आ जाएगा बाय ग्रॉस प्रॉफिट, इधर आ गया, ठीक है, ग्रॉस प्रॉफिट इधर आ गया। अगर मान लो कोई इंश्योरेंस, जैसे मेरा एबनॉर्मल लॉस हुआ तो कोई भी इंश्योरेंस क्लेम मिलता है तो ये बाय साइड में आ जाए, क्योंकि फायदा है आपके लिए, बाय इंश्योरेंस क्लेम, ठीक है। और यहां से फाइनली सब कुछ करोगे तो आपको भी लग रहा होगा सर अब तो यहां से जो निकलेगा, क्योंकि ये पी एंड एल के जैसा ही है, तो यहां से जो आंसर निकलेगा टू नेट प्रॉफिट निकल जाएगा, और इधर आया तो नेट लॉस निकल जाएगा। इसके हेल्प करने के लिए कौन-कौन से अकाउंट बनेंगे? डेटर अकाउंट जो पहले सीखा हुआ है आपने, डेटर अकाउंट एग्जैक्टली सेम। इसके बाद पेटी कैश एक्सपेंस जो पहले सीखा हुआ है एग्जैक्टली सेम, बैंक भी पहले सीखा हुआ है एग्जैक्टली सेम, ठीक है ना। यानी इस क्लास को देखने के लिए आपको डेटर अकाउंट अगर मैं बोलूँ तो मैं लिख ही देता हूँ डेटर, मैंने बनाया हुआ है डेटर, मैं लिख देता हूँ। चलो आ जाओ भाई, डेटर अकाउंट कहाँ बनाया, फॉर्मेट बनाया था ना डेटर का, ये रहा। चलो एग्जैक्टली सेम यही डेटर अकाउंट, इसमें मैंने नोट लिखा था क्या कि प्रोविजन फॉर, हाँ मैंने बताया था ना, आज आपने पूछा था इसको कहाँ लेंगे, तो इसलिए आ जाइए। चलिए ठीक है, ये डेटर अकाउंट है, जैसे to balance BD, by balance CD, cash और सेल्स रिटर्न, डिस्काउंट, सारी चीजें होंगी। यहाँ पे एक और कुछ कुछ पॉइंट्स आएंगे, अलाउंसेस आ जाएंगे या, आ, डिस्काउंट, जैसे कि sales return directly to head office आएगा, कुछ कुछ पॉइंट आएगा तो क्वेश्चन के साथ साथ करेंगे। हाँ अब बताओ इस अकाउंट बनाने का पर्पस सिर्फ और सिर्फ क्या दिख रहा है? ओनली एंड ओनली अगर हमें क्रेडिट सेल्स मिल जाता है तो डेटर का क्या काम है, क्योंकि ना तो हमें यहाँ ओपनिंग बैलेंस लिखना है, ना ही क्लोजिंग बैलेंस लिखना है, ना ही कलेक्शन फ्रॉम डेटर लिखना है। तो अब यहाँ पे डेटर अकाउंट बनाने का ऑब्जेक्टिव क्या होगा? Only and only credit sale. और दूसरा क्वेश्चन बोल देगा सर, क्वेश्चन में कैसे पता चलेगा हमें कि हमारा ये जो है स्टॉक डेटर सिस्टम वाला है, हमेशा वो वर्ड यूज करेगा ब्रांच एडजस्टमेंट भी बनाइए आप।
ठीक है, क्या वर्ड यूज करेगा? Branch adjustment. क्या वर्ड यूज करेगा? ब्रांच स्टॉक बनाइए। यानी जो मैंने नाम बताए हैं यहाँ पे, ये नाम इस्तेमाल करेगा बेसिकली ये दोनों, तो आप समझ जाना ये स्टॉक डेटर वाला सिस्टम है। ठीक है, ये स्टॉक डेटर। तो ये था हमारा फॉर्मेट। इसके ऊपर चलिए क्वेश्चन देख लेते हैं। एबनॉर्मल लॉस, लॉस में क्या डिफरेंस है, हम इस पे आएंगे जैसे जैसे क्वेश्चन के बीच में आएगा हम उसको डिस्कस करेंगे पूरे अच्छे से। ठीक है, चलिए आपके बुक में क्वेश्चन नाइन, नाइन ही कर लेते हैं, कोई बात, लेकिन समस्या आएगी थोड़ी सी। चलो इसको इसी के साथ रखा जाए। चलिए चलिए, होपफुली क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा क्लियर। ठीक है, नहीं दिख रहा हो तो आपकी किताब का क्वेश्चन नंबर नाइन है, ये बुक में देख सकते हैं। बाकी मैं कोशिश तो पूरी कर रहा हूं कि आपको क्वेश्चन यहाँ पे दिखे। सर किताब कौन सी है? सर किताब यहाँ पे आपके लिए है जे आर मोंगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, क्या कहता है क्वेश्चन में। कहता है Shri X retail branch at Allahabad, goods are sent by head office to the branch.
Mark selling price cost plus 25%, यानी इसने बोल दिया कि भैया कॉस्ट के ऊपर हम 25% जोड़ के बेचेंगे, और जो कि सेलिंग प्राइस पे अगर निकालते हो तो ये कन्वर्ट होके बन जाता है 20%। All the expense of the branch paid by head office, कोई बड़ी बात नहीं है। All cash collected by the branch from customer and cash sales deposit to the head office, ठीक है सर। फॉलोइंग पर्टिकुलर डिटेल, यहाँ पे ब्रांच एक्सपेंस, अब देखो क्या कहता है, prepare branch stock account, branch debtor account, branch expense account भी बोल दिया इसने, और ब्रांच एडजस्टमेंट अकाउंट बोल दिया है। तो एक्सपेंस अकाउंट नॉर्मल यानी एक अकाउंट में बना के दिखा दूंगा और कैसे होता है, सिंपल वहां से एक खर्चा उठा के निकाल के दिखाना है। हम अभी ब्रांच एक्सपेंस को अवॉइड कर देंगे, हम इसी के अंदर एडजस्टमेंट कर दूंगा मैं, ठीक है। अब देखो डेटर का बैलेंस ओपनिंग दे दिया, क्लोजिंग दे दिया, सर यहाँ तो यूज नहीं है क्योंकि इस सवाल में इसने स्पेशली बोल दिया कि भैया तुम्हें डेटर तो बना के दिखाना ही दिखाना है। तो अब मेरी मजबूरी बन जाती है कि मुझे डेटर अकाउंट बना के दिखाना ही पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन की रिक्वायरमेंट है। चलिए सर, सबसे पहले हमें ओपनिंग कुछ बैलेंसेस गिवन है उसको लिख लेते हैं। टू बैलेंस बीडी, बताओ डेटर का बैलेंस क्या है सर, 12,000, और इधर लिख लेते हैं बाय बैलेंस सीडी कितने हैं, 14,000। बहुत सिंपल चैप्टर है, बहुत ही सिंपल, बस आपको कोऑर्डिनेट करना होगा और प्रैक्टिस करना होगा, और आपने प्रैक्टिस कर लिया तो एग्जाम में पूरे पक्के मार्क्स हो गए। अब कहता है inventory with the branch, opening stock दे रहा है और क्लोजिंग स्टॉक दे रहा है, तो इसको तो यहां लिख देते हैं टू बैलेंस बीडी कह दो या ओपनिंग कह दो। कितने हैं बैलेंस बीडी, 16,000, और बाय बैलेंस 17,000, ठीक है। अब आगे देखते हैं, कहता है कैश सेल्स कर रहा है, तो यहां पे आएगा बाय कैश सेल्स कितने का है, 60,000 का। आगे क्या कहता है, total amount deposit to HO during the year, हमने जो पैसा जमा करवाया है किसको, हेड ऑफिस को ड्यूरिंग द ईयर। तो आप ध्यान से सोचना, मैं यहीं पे कैलकुलेशन करता हूं। भैया हमने हेड ऑफिस को कितना पैसा भेजा, 1 लाख, और आपको अच्छे से पता है जिसमें से साठ हजार रुपए तो आपके नगद सेल के थे, तो आपके बाकी कलेक्शन फ्रॉम डेटर आए होंगे। आपने टोटल एक सत्ताईस जमा करवाया हेड ऑफिस को, तो कहां से आएंगे पैसे आपके पास? एक तो नगद बेचोगे वो और एक डेटर से मिलेगा वो। तो इसका मतलब सर एक सत्ताईस में से अगर आप साठ हजार माइनस कर दो तो यहाँ पे जो आता है सिक्सटी सेवन आपको किससे मिला होगा, डेटर से, तो ये यहाँ आ जाएगा बाय कैश कितने? सड़सठ। आपको थोड़ा अटपटा लग सकता है सर हमें कैसे पता चलेगा ये सारी बातें, ओनली प्रैक्टिस से, और मैं इतने क्वेश्चन करा रहा हूं जिससे कि आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे क्या कहता है सर, इसका यूज हो गया रिटर्न टू एटो, एच ओ, एच ओ को रिटर्न कर दिया तो बाय गुड्स रिटर्न कितने के? पांच हजार। एच ओ वाला तो यहां आता है। इसके बाद कहता है सैलरी पेड, तो सर पी एंड एल का पार्ट होगा सैलरी तो, हालांकि इसमें एक्सपेंस अकाउंट बोला है लेकिन हम अभी सीख रहे हैं तो यहाँ पे बना देते हैं टू सैलरी। कितने रुपए सैलरी है, कौन पेमेंट कर रहा है, मतलब ही नहीं है। आगे रेंट भी यहीं आ जाएगा चार हजार पी एंड एल में, और डिस्काउंट अलाउड टू कस्टमर, तो डिस्काउंट, डिस्काउंट भी यहीं आएगा और डेटर में भी जाएगा, और डेटर में भी जाएगा बाय डिस्काउंट दो हजार। बैड डेट्स यहां भी आएगा, बैड डेट्स कितने हैं बैड डेट्स, और कहां जाएगा सर, डेटर में भी जाएगा बाय बैड डेट्स कितने, एक हजार। और क्या है, स्पॉइलेज। स्पॉइलेज हमारा नुकसान है जो कि हो जाता है, उसे एबनॉर्मल लॉस की कैटेगरी में रखेंगे, तो बाय स्पॉइलेज हम इसको डिटेल में कल सुबह वाली क्लास में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है ना। डिटेल में मैं एबनॉर्मल और नॉर्मल लॉस पे बिल्कुल डिटेल में डिस्कस कर लेंगे कल वाली क्लास में। अभी जस्ट ये क्या है हमारा, मैं लिख देता हूं, ये एबनॉर्मल लॉस है अभी के लिए। चलिए सर <coughs> अब सारी चीजें हमने पुट कर दी यहाँ पे। अब इस अकाउंट से आप खुद सोचो क्या निकल सकता है, यानी हमारा क्रेडिट ज्यादा है, सड़सठ हजार, दो हजार, एक हजार, चौदह हजार, एटी फोर बन रहा है ये, और इधर भी बन गया, और यहाँ क्या आ गया, क्रेडिट सेल्स सेवेंटी, और इसका इस्तेमाल कहाँ होगा, स्टॉक अकाउंट में। किससे याद आया, तो कितने आ गए, सेवेंटी टू, ठीक है। अब मजे की बात देखो, सब कुछ गिवन है, स्पॉइलेज भी आ गया, यहाँ पे गुड्स सेंट तो है नहीं, तो अब जो बैलेंसिंग फिगर निकलेगा प्रायोरिटी बेसिस पे, दैट इज गुड्स सेंट। और सारी चीजें आईपी पे दे रखी है क्या? हाँ ये देखो इन्वेंट्री आईपी पे है, तो सब कुछ आईपी पे है, तो आईपी पे ही निकलेगा फाइनली हमारा। तो निकाल लेते हैं साठ हजार, बहत्तर हजार, पाँच हजार, दो हजार एंड सत्रह हजार, ये आ गया वन फिफ्टी सिक्स।
और ये भी आ गया 156 और टू आ जाएगा हमारा क्या सर, सॉरी टू तो आ ही गया हमारा, माइनस सोलह हजार, वन फोर्टी ये आ गया। लो जी स्टॉक अकाउंट कंप्लीट। अब हमें इसके लोडिंग को निकालना है, टू वाले को बाय में लेके जाना है, तो बाय सबसे पहले किस पे, स्टॉक रिजर्व। मैं स्टॉक रिजर्व को एसआर लिख दूं तो समझ में आ जाएगा, शॉर्ट फॉर्म थोड़ा सा। स्टॉक रिजर्व किस पे, ओपनिंग स्टॉक पे। सर कितने परसेंट होगा सर, क्योंकि सब कुछ आईपी है तो आईपी पे कितने परसेंट निकालोगे, 20, तो दैट इज 16,000 पे 20%, 3200। बाय एसआर किस पे, गुड्स सेंट पे। सर एक चालीस पे कितने हो जाएंगे, 28,000। टू आ जाएगा एसआर किस पे सर, क्लोजिंग स्टॉक पे। क्लोजिंग स्टॉक 17,000 पे 20% कितने हो जाएंगे, 3400। और टू गुड्स रिटर्न पे एसआर आ जाएगा, गुड्स रिटर्न, गुड्स रिटर्न पे कितने आएंगे आपके, 5,000 पे 20% 1000 रुपए। और टू स्पॉइलेज पे आ जाएगा एसआर किस पे, स्पॉइलेज पे। स्पॉइलेज पे कितने, 2000 का 20% दैट इज 400, ठीक है। लेकिन स्पॉइलेज वाले में एक काम है, अगर स्पॉइलेज यहाँ आया है तो इसका रिमेनिंग क्या आ जाएगा हमारा, स्पॉइलेज यहाँ आ जाएगा, दैट इज कितना आएगा, 1600। सर कैसे आया भाई, 2000 में से नहीं, हाँ 2000 में से आपके 400 माइनस करके, हमेशा एबनॉर्मल के साथ होगा। अगर नॉर्मल होता तो वो क्वेश्चन आएगा तो वो भी देख लेंगे। सब कुछ हो गया मेरे हिसाब से तो, और कुछ रहा तो नहीं। अब सर सेल्स रिटर्न था क्या क्वेश्चन में, नहीं था, अगर होता तो यहाँ पे भी मैं ले लेता सेल्स रिटर्न, है ना। तो ये अकाउंट तो मैच हो गया, अब इस अकाउंट को कर देते हैं फटाफट। चौंतीस सौ प्लस सॉरी बत्तीस सौ प्लस अट्ठाईस हजार इकतीस दो सौ, और इधर आ गया इकतीस दो सौ माइनस में चौंतीस सौ माइनस एक हजार माइनस चार सौ, तो ये आ गया जीपी। आपके बुक में भी दे गिवन होगा जीपी छब्बीस हजार चार सौ, और बाई साइड में आ जाएगा बाई जीपी छब्बीस हजार चार सौ। एक्सपेंस अकाउंट मैं नहीं बना रहा, अगेन बोल रहा हूँ, कोई बच्चा परेशान हो बाद में प्रैक्टिस करे, जो लाइव ना देखे तो मैं आगे बता दूंगा इसको एक्सपेंस कैसे बनता है। माइनस छः हज़ार माइनस चार हज़ार माइनस दो हज़ार माइनस एक हज़ार और माइनस सोलह सौ, तो जी आगे ग्यारह आठ सौ। चेक करिए टू नेट प्रॉफिट ग्यारह हज़ार आठ सौ। अच्छा मैंने इसको टोटल नहीं लिखा, छब्बीस चार सौ। तो ये हमारा पूरा क्वेश्चन है, दैट इज कौन सा, स्टॉक डेटर सिस्टम में। थोड़ा उससे अलग है लेकिन मुश्किल नहीं है, 18 नंबर के हिसाब से तो मुश्किल नहीं है बिल्कुल भी। बताइए क्लियर है, समझ में आया?